इस वीडियो में हम समझेंगे वेव फ्रन्ट और हाइगंस प्रिंसिपल वेव फ्रन्ट मान लीजिए कि एक पॉइंट लाइट सोर्स से नंबर ओफ लाइट वेव इमिट हो रही है इन सभी लाइट वेव की स्पीड सेम है और ये लाइट वेव होमोजीनियस मीडियम में ट्रेवल कर रही है अब मान लीजिए कि की टाइम बाद हर लाइट वेव एकस डिस्टेंस ट्रेवल करती है एकस डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद हर लाइट वेव मीडियम की किसी पॉइंट को टच करती है इस point को हम locust भी कहते हैं इन हर एक point पे medium के particles होते हैं जो same phase में vibrate करते हैं कहने का मतलब ये है कि particular time पे इन points को touch करने वाली light wave का phase same होता है इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि same speed से travel करने वाली सभी wave का lower और higher amplitude same होता है animation में हम देखते हैं कि point light source से हर direction में light wave emit हो रही है और एक particular time के बाद medium की हर एक point को touch करती है जिससे एक 3D spherical plane बनता है और इसी plane को हम wave front कहते हैं wave front को हम कुछ इस तरह से define कर सकते हैं A wave front is defined as the continuous locus of all the particles of a medium which are vibrating in the same phase light source के basis पे wave front तीन टाइप के होते है spherical wave front, cylindrical wave front और plane wave front अगर light source एक point source हो तब जो wave front बनता है उसे spherical wave front कहते हैं अगर light source एक linear source हो तब जो wave front बनता है उसे cylindrical wave front कहते हैं अगर point light source या linear light source बहुत large distance पे हो तब जो spherical ये cylindrical wave front बनता है वो plane wave front जैसा appear होता है उसे plane wave front कहते हैं इसका best example हम sun को मान सकते हैं इससे आने वाली spherical wave front प्लेन wave front जैसा appear होती है आईए अब समझते हैं हाईगन्स प्रिंसिपल के बारे में हाईगन्स प्रिंसिपल हमें किसी भी wave front की जो metrical construction और position के बारे में बताता है हाईगन्स प्रिंसिपल केहता है कि अगर हमें किसी particular time पे wave front का shape पता हो तो हम हाईगन्स प्रिंसिपल का use करके किसी time interval बाद उस wave front का shape और position का पता कर सकते हैं हाईगन्स प्रिंसिपल को समझाने के लिए हाईगन्स ने दो statement दी है जिन्हें हम animation की मदद से समझेंगे हाईगन्स प्रिंसिपल की पहली statement कहती है कि किसी भी wave front के सभी point एक नए disturbance की तरह act करते हैं जिन्हें हम secondary wavelets कहते हैं और ये secondary wavelets हर direction में light की speed से travel करते हैं हाईगन्स प्रिंसिपल की second statement कहती है कि secondary wavelets को tangentially touch करने वाली surface एक नया wave front बनाती है जिसे हम secondary wave front कहते हैं आईए इसे हम detail में समझते हैं मान लीजिए कि एक point source से spherical wave front emit हो रहे हैं हाईगन्स प्रिंसिपल के according इस wave front का हर एक point एक नए disturbance का source बन जाता है मतलब हर एक point light source की तरह काम करता है अब इन हर एक point से spherical wave बनते हैं जो हर direction में light की speed से travel करते हैं और इन waves को हम wavelets कहते हैं अब मान लेते हैं कि initially time t equal to zero पे इन spherical waves का radius zero है क्यूंकि सभी wave की speed सेम है इसलिए एक certain time interval बाद जो radius होगा वो speed multiply time होगा यानि के अब हमें हर एक wave के radius की value पता है अब अगर हम इन सभी spherical wave के surface से एक tangent ड्रॉ करें तो हमें एक नए wave front की position मिलती है और इस नए wave front को secondary wave front कहते हैं और इस तरह higens principle का use करके हम किसी भी wave front की position और shape का पता लगा सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें तो मिलते हैं next video में अपक लगा करें पर आपको चैनल पदू करें तो मिलते हैं प्रहते हैं